केंद्र सरकार द्वारा लाए गए नए कृषि बिल का जमकर विरोध किया जा रहा है। पूरे देश में किसानों ने इसके खिलाफ जमकर प्रदर्शन किया, खासकर पंजाब और हरियाणा में। इसी के चलते 25 सितंबर को पंजाब बंद भी था। नमस्कार, मैं हूँ सुप्रिया। मैं पंजाबी यूनिवर्सिटी पटियाला की स्टूडेंट हूँ और मैं अभी द सभा पे एज ए इंटर्न काम कर रही हूँ। मैं बरनाला पंजाब की निवासी हूँ, तो आज हम बरनाला पे ही बात करेंगे।
बरनाला ज़िला पंजाब के बाईस राज्यों में से एक है। बरनाला ज़िला आबादी के हिसाब से पंजाब का सबसे छोटा ज़िला है और ज़िले का मुख्यालय बरनाला ही है। बरनाला पहले संगरूर ज़िले का हिस्सा हुआ करता था, पर 19 नवंबर 2006 में पंजाब सरकार द्वारा बरनाला को एक नए ज़िले की मान्यता दी गई। यह मालवा क्षेत्र के केंद्र में एक प्रसिद्ध शहर है, फिर भी इसे जानने से ज़्यादा ना जानने वाले लोग हैं।
बरनाला कभी राज्य की राजधानी हुआ करता था। जब पटियाला राज्य बना तो ये जिला मुख्यालय था। बठिंडा और मानसा इसकी तहसीलों के रूप में थी।
भारत की स्वतंत्रता के समय बठिंडा एक अलग ज़िला बन गया। भारत की स्वतंत्रता के बाद 1954 में राज्यों को समाप्त कर दिया गया और पेप्सू एक राज्य बन गया। तब भी बरनाला जिला मुख्यालय था। रामपुरा और मलेरकोटला इसकी तहसीलें थीं। जब पटियाला ज़िले को पेप्सू की राजधानी से अलग कर दिया गया और पंजाब में विलय कर दिया गया तो बरनाला ज़िले की स्थिति में गिरावट आई। सिख इतिहासकार ज्ञानियों ने खालसा की कथाओं में बरनाला की स्थापना का विवरण इस तरह किया है कि जब सन 1775 में बाबा आला सिंह ने अपने भाई गुना सिंह को भदौर भेंट किया था, तब उन्होंने बरनाला की स्थापना की थी और इसे अपनी राजधानी बनाया था। इसके बाद उन्होंने आसपास के गाँवों को जीता था।
कुछ प्रचलित कथाओं से ये पता चलता है कि पहले ये स्थान अनाहतगढ़ नाम का एक गांव था।
पड़ोसी गांव भागलवाड़ रुंगमठ में मुसलमान रहते थे, जो अपनी फसलों में मवेशी चराने वाले आसपास के गांवों में पशु चोरी करने और लूटपाट की घटनाओं में लिप्त रहते थे। रुंगगढ़ मुसलमानों द्वारा प्रताड़ित किए जाने के बाद अनाहतगढ़ के लोग मदद के लिए भदौर गए। तब के समय में बाबा गामा अपनी ताकत के लिए जाने जाते थे। जब लोग मदद के लिए भदौर पहुँचे, तब बाबा गामा अपने घर पर नहीं थे, लेकिन उनके भाई बाबा आला सिंह जी उनकी मदद के लिए उनके साथ आए और उन्होंने रुंगर मुसलमानों को वहाँ से जाने के लिए मजबूर किया।
बरनाला के नामकरण में अलग अलग राय है। कुछ कहते हैं कि बाबा आला सिंह द्वारा एक किला बनवाया गया था, जिसमें बहौली भी थी। बहौली एक कुआँ था जिसके नीचे सीढ़ियाँ थी। उसकी सटीकता और मालवई उच्चारण के कारण उसे बैन के रूप में जाना जाता था। इस तरह बैनवाल आखिरकार बरनाला बन गया। कुछ कहते हैं कि बरनाला का नामकरण दो शब्दों का संयोजन है, जो कि बरन और आला है। कहा जाता है कि बाबा आला सिंह जी ने यहाँ के एक प्रभावशाली संत बरन दास के नाम के साथ अपना नाम जोड़कर, यानी कि बरन प्लस आला जोड़ा। इन दोनों व्यक्तियों ने मानवता की सेवा की और शहर के लिए एक नाम बरनाला के रूप में सामने आया।
ऐसे ही अलग अलग विचार हैं, लेकिन कोई ऐसा ऐतिहासिक सबूत मौजूद नहीं जिससे पता चले कि बरनाला का नाम कैसे अस्तित्व में आया।
बरनाला की दो तहसीलें हैं, बरनाला, तपा और तीन उप तहसीलें हैं, धनौला, महलकला और भदौर। बरनाला वस्त्रों के लिए अच्छी तरह से जाना जाता है, क्योंकि विश्व प्रसिद्ध ट्राइडेंट कंपनी यहाँ स्थित है, जो कि तौलिया आदि के उत्पादन के लिए जानी जाती है। बरनाला गेहूँ, धान, कपास और मक्का की बिक्री के लिए जाना जाता है। यह आधुनिक खेती के उपकरणों के निर्माण के लिए भी जाना जाता है। यहाँ गुरुद्वारा साहिब और दुर्गा मंदिरों के साथ बाबा आला सिंह जी के चूल्हों का नवीनीकरण किया गया है। बरनाला में मशहूर नानकसर बहादुर गुरुद्वारा है, जिसके बारे में कहा जाता है कि ये पाँच दशक पुराना है और इसका अपना एक अलग ही इतिहास है। यहाँ का परिसर काफ़ी शांत है। इन सब स्थलों के अलावा यहाँ एक बाबा कला मेहर स्टेडियम नामक स्टेडियम भी है, जिसमें क्रिकेट के साथ साथ कई अन्य खेलों की भी ट्रेनिंग प्रदान की जाती है।
सुरजीत सिंह बरनाला उन मशहूर व्यक्तियों में से एक है जिनके कारण बरनाला को जाना जाता है।
यह पंजाब के पूर्व मुख्यमंत्री और तमिलनाडु के राज्यपाल के साथ साथ और भी कई पदों पर रह चुके हैं। जब बरनाला को एक अलग ज़िले का दर्जा प्राप्त हुआ तो ये बरनाला के पहले डीसी यानी कि डिप्टी कमिश्नर रहे। इसके अलावा प्रजामंडल आंदोलन के दौरान बरनाला विशेष गतिविधियों का केंद्र रहा। सेवा सिंह ठीकरीवाल, जो कि प्रजामंडल के एक विशेष कार्यकर्ता थे, उनका जन्म बरनाला से महज चार किलोमीटर दूर ठीकरीवाल गांव में हुआ था। हर साल उनकी याद में 19 जनवरी को ठीकरीवाल गांव में तीन दिवसीय मेले का आयोजन किया जाता है, जिसमें विभिन्न राजनीतिक दलों द्वारा राजनीतिक सम्मेलनों की भी मेज़बानी की जाती है।
अब अगर राजनीति की बात करें तो बरनाला में शुरू से ही शिरोमणि अकाली दल या इंडियन नेशनल कांग्रेस का ही राज रहा है, लेकिन 2017 में आम आदमी पार्टी के सदस्य गुरमीत सिंह मीत यहाँ के एमएलए बने थे। एक और नाम जिनकी चर्चा किए बिना बरनाला का जिक्र किया ही नहीं जा सकता, वो है मलकीत सिंह कीतू। मलकीत सिंह कीतू 1997 से 2007 तक बरनाला के एमएलए रहे। इन्होंने लोगों की मदद करने के लिए उन्हें मुफ्त में राशन उपलब्ध करवाए और ख़ुद अनपढ़ होने के बावजूद भी बच्चों में मुफ्त कापियाँ बांटी। इनके नेक कामों के लिए लोग इन्हें आज भी याद करते हैं।
अब ज़रा नए कृषि बिल की बात करें।
बिल को लेकर किसानों और विपक्ष द्वारा आरोप लगाए जा रहे हैं कि इससे मंडी व्यवस्था समाप्त हो जाएगी और किसानों को उनकी फसलों के लिए एमएसपी यानी कि मिनिमम सपोर्ट प्राइस भी नहीं मिल पाएगा। किसान संगठनों का आरोप है कि इससे किसानों की खेती और मंडियों पर बड़ी कॉरपोरेट कंपनियों का कब्जा हो जाएगा, जबकि सरकार का कहना है कि कृषि में लाए जा रहे बदलावों से किसानों को अवसर मिलेंगे और उनकी कमाई में मुनाफा होगा। और इन्हीं सब के चलते 25 सितंबर को किसानों ने विरोध किया और धरने लगाए। बरनाला के भी बहुत से गांव जैसे महलकला, धनोला, हंडियाया और यहाँ तक कि बरनाला के रेलवे स्टेशन पे भी विरोध प्रदर्शन देखने को मिला। यहाँ के एक अकाली दल के नेता दविंदर सिंह बहला ने अपने ट्रैक्टर को आग लगा दी और बिल वापस न लेने की स्थिति में खुद को प्रधानमंत्री आवास के सामने आग लगाने की चेतावनी दी। कोरोना के बढ़ते मामले और हो रही मौतों के कारण बरनाला निवासियों ने साथ मिलकर सफाई के कुछ अहम कदम उठाए। जिन कदमों में से एक 26 सितंबर को जालूर संतों द्वारा उठाया गया, उन्होंने बरनाला के मुख्य बाज़ार के कुएं के पास एक हथेली का पेड़ लगाया।
लोगों ने इस, इस उठाए गए कदम की काफ़ी तारीफ़ की और बाज़ार वालों से निवेदन किया कि अब यहाँ कचरा ना फेंका जाए।